Hello दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel पे जिसका नाम है A to Z Teachmind. ठीक है दोस्तों, A to Z Teachmind. यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को कर लीजिए Subscribe, नीचे दिया होगा लाल बटन, उस पर दबा दबा दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। ठीक है, Subscribe जरूर कीजिएगा मगर। तो दोस्तों इस वीडियो में अब मैं आपको सिखाऊंगा कि आयत का चौड़ाई ज्ञात करना। यदि आयत का क्षेत्रफल दिया रहे और आयत का लंबाई दिया रहे तो चौड़ाई कैसे ज्ञात करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कि आयत का क्षेत्रफल निकालना। तो यदि उसमें जब लंबाई चौड़ाई दिया रहता है तो आयत का क्षेत्रफल आराम से निकाल सकते हैं। यदि क्षेत्रफल दिया रहे तो आप कैसे निकाल सकते हैं। दोस्तों सेम है पर थोड़ा सा एक ट्रिक लगाना पड़ेगा, वो ट्रिक आप जान जाएंगे तो आराम से आप निकाल सकते हैं। तो वो ट्रिक है क्या दोस्तों, अब यहाँ देखिए, पहले तो आपको याद ही होगा कि आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है क्या। तो आयत हम यहाँ लिख लेते हैं कि आयत आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई, ठीक है, और गुने चौड़ाई होता है, होता ना। अब यहाँ देखिए, लंबाई गुने चौड़ाई, मुझे क्या ज्ञात करना है, चौड़ाई ज्ञात करना है। तो चौड़ाई ज्ञात करना है, यदि हमें आयत का क्षेत्रफल दिया रहे और लंबाई दिया रहे तो चौड़ाई ज्ञात करेंगे। तो क्या करेंगे, लंबाई को बराबर के इस साइड ले आएंगे, तो अभी गुना में है और बराबर के इस साइड ले में लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग में आ जाएगा। मतलब आयत का क्षेत्रफल में भाग देंगे लंबाई से तो चौड़ाई निकल के आ जाएंगे। मतलब यदि हम कह कहें कि यदि आयत का चौड़ाई निकालना हो, आयत का चौड़ाई निकालना हो तो इसका जो फॉर्मूला हो जाएगा आयत का क्षेत्रफल, ओके, क्या हो जाएगा, आयत का क्षेत्रफल में भाग करेंगे आयत की लंबाई से। तो यहाँ डायरेक्ट मैं लंबाई लिख देता हूँ, ठीक है, लंबाई से, मतलब आयत का क्षेत्रफल में भाग करेंगे लंबाई से तो आयत का चौड़ाई ज्ञात हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आयत का क्षेत्रफल कितना है, और यहाँ देखिए आयत का क्षेत्रफल दिया है पाँच सौ पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके, और लंबाई कितना है पैंतीस सेंटीमीटर। तो यहाँ लिखिए, तो अभी यहाँ आयत का क्षेत्रफल है ना, तो आयत का क्षेत्रफल है पाँच सौ पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके, बट्टे में लंबाई कितना है पैंतीस सेंटीमीटर। अब यहाँ देखिए दोस्तों, इसमें इसमें भाग करेंगे तो सेंटीमीटर एक है, इधर ऊपर दो है, इधर नीचे एक है, सेंटीमीटर से एक सेंटीमीटर कट जाएगा। अब यहाँ देखिए, अब इसमें भाग दीजिए तो इसमें, तो यदि हम काटेंगे ये पैंतीस है तो सात पंचे पैंतीस, ओके, यहाँ यहाँ भी कट जाएगा। अब यह देखिए यहाँ पैंतीस का पैंतीस दिया, अब करेंगे हम क्या कितना हो जाएगा, तो ये होगा आपका वन फाइव, अब ये वन और ये फाइव, तो कहने का मतलब ये कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह सेंटीमीटर।
कितना आ गया, पंद्रह सेंटीमीटर। जब पच्चीस में सॉरी पैंतीस से पाँच सौ पच्चीस में भाग करेंगे तो पंद्रह सेंटीमीटर सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ये हो गया आपका चौड़ाई। क्या हो जाएगा, आयत का चौड़ाई आपको निकल आ जाएगा। अब यहाँ देखिए दोस्तों कुछ भी हो सकता है। यहाँ कितना है, पाँच सौ पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर है आयत का क्षेत्रफल। तो यहाँ कुछ भी हो सकता है, यहाँ भी कुछ भी हो सकता है। यदि तब आपको पूछा जाए तो डायरेक्ट क्या कीजिएगा, क्षेत्रफल में लंबाई से भाग कर देंगे तो आपको चौड़ाई निकल के आ जाएगा। यदि चौड़ाई दिया रहे तब आपको लंबाई पूछे, यदि क्षेत्रफल दिया रहे तो सेम सेम फार्मूला रहेगा, मगर क्या होगा, लंबाई की जगह वहाँ चौड़ाई चला जाएगा यदि लंबाई ज्ञात करना होगा तो। ठीक है, तो यदि मान के चलिए यहाँ अभी क्या है, आयत का चौड़ाई निकाल रहे हैं। यदि मुझे लंबाई निकालना हो तो लंबाई को उठा करके चौड़ाई के साथ इधर रखेंगे और चौड़ाई को इधर रखेंगे। ठीक है, तो वहाँ आप वहाँ आप आराम से लंबाई निकाल सकते हैं यदि क्षेत्रफल दिया रहे थे। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। ठीक है, और चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। Thank you.